इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं friends कि अगर आपको अपने Micromax mobile Micromax in two B mobile phone में दो setting देखने को मिल रहा है, vibrating for outgoing call accepted का और Call End Vibration का, तो ये तो ये दोनों setting क्या होता है और इसे ऑन और ऑफ करने से क्या होता है, ये चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट उससे पहले चैनल पे नए हैं, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो ये setting आपको मिलेगा कैसे और कहाँ पर, जब आप अपने Micromax in two B mobile phone के कॉल डायलर में जाएंगे, डायलर में जाने के बाद ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, setting पर क्लिक करेंगे, फिर आप यहाँ कॉलिंग अकाउंट्स पर क्लिक करेंगे तो इसमें आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, vibrating for outgoing call accepted का। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर कॉल एक्सेप्टेड का आपको टेक्स्ट दोस्तों नहीं दिख रहा रहा होगा क्योंकि मैंने यहाँ पर फॉन्ट साइज दोस्तों वो बड़ा कर रखा है, इसलिए वो setting नहीं दिख रहा है। लेकिन ये setting होता है यही vibrating for outgoing call accepted का और फिर Call End Vibration का। तो दोस्तों देखिए क्या होता है कि अगर आपके फ़ोन में ये setting ऑन है vibrating for outgoing call accepted का, अभी आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन में ऑन है, तो ऑन रहने से दोस्तों ये होता है कि दोस्तों आप दोस्तों किसी को भी कॉल करेंगे तो दोस्तों जैसे ही आपका कॉल दोस्तों जब जो है कोई रिसीव कर लेगा, मतलब उठाएगा, तो तो दोस्तों उठाते के साथ ही आपका फ़ोन एक बार वाइब्रेट होगा। तो इस setting को ऑन रखने से ये होगा। और अगर आप यहाँ पर क्लिक करके बंद कर देंगे तो दोस्तों अगर आप दोस्तों किसी को कॉल करेंगे तो अगर तो दोस्तों जब को जब कोई आपका कॉल उठाएगा तो आपका फ़ोन वाइब्रेट नहीं होगा। लेकिन ऑन रखेंगे तो अगर आप दोस्तों किसी को भी दोस्तों कॉल करेंगे, मतलब जब आप दोस्तों आउट गोइंग कॉल करेंगे तो कोई भी कॉल जैसे ही दोस्तों जैसे ही दोस्तों रिसीव करेगा तो वहाँ पर आपका फ़ोन एक बार वाइब्रेट होगा। फिर नीचे एक setting मिल जाता है Call End Vibration का। तो, तो दोस्तों देखिए ये setting क्या होता है, अगर आपके फ़ोन में ये setting ऑन है, जैसे अभी आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन में ये ऑन है, तो ऑन रहने से क्या होता है कि दोस्तों अगर आप किसी से भी कॉल पर बात कर रहे हैं और दोस्तों वो कॉल जैसे ही कट होगा, मतलब एंड होगा, तो, तो दोस्तों एंड होने के साथ आपका फ़ोन जो है वाइब्रेट होगा, मतलब कंपन होगा। और अगर आप यहाँ पर क्लिक करके इस setting को बंद कर देंगे तब दोस्तों जो है कॉल कट होने पर मोबाइल वाइब्रेट नहीं होगा। तो इस तरीके से आप जो इस दोनों setting को यूज कर सकते हैं micromax इन टू बी के मोबाइल में। वीडियो पसंद आया है वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा।